नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है dhp News Himachal में। तो दोस्तों, हिमाचल कैबिनेट की बैठक साढ़े दस बजे शुरू हो चुकी है। चलिए आपको बताते हैं कि आज की बैठक में क्या महत्वपूर्ण और बड़े फैसले होने वाले हैं। हमारे साथ वीडियो में बने रहें और वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें ताकि बैठक से जुड़ी कोई भी बड़ी अपडेट आती है तो आपको सबसे पहले पता चल सके। चलिए अब जानते हैं कैबिनेट की बैठक में होने वाले सभी निर्णय विस्तार में। हिमाचल प्रदेश कैबिनेट की बैठक शुक्रवार को राज्य अतिथि गृह पीटरहॉफ शिमला में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में सुबह साढ़े दस बजे शुरू हो गई है। इसमें कोविड नाइन्टीन के मामले घटने के बाद कोरोना कर्फ्यू में कई रियायतें देने की तैयारी चल रही है, जिनमें राज्य में बसें चलाने को हरी झंडी देना शामिल है। पर्यटकों को भी प्रदेश में आसानी से प्रवेश देने और कुछ राज्यों के लिए आरटीपीसीआर की अनिवार्यता खत्म करने का मामला बैठक में जाएगा। कोरोना कर्फ्यू का समय घटाने के बारे में भी निर्णय होगा। दुकानों और अन्य व्यापारिक प्रतिष्ठानों को अधिक समय तक खोलने की इजाज़त मिल सकती है। हालांकि बैठक में कोरोना का पॉजिटिविटी रेट पाँच फीसदी तक उतर आने के बावजूद स्वास्थ्य विभाग ज़्यादा ढील देने के पक्ष में नहीं है। बैठक में कॉलेज परीक्षा को करवाने पर भी निर्णय होगा। पच्चीस जून के बाद फाइनल ईयर की परीक्षाएं करवाने की तैयारी है। निजी बसों पर टैक्स माफ़ करने का मुद्दा भी बैठक में जाएगा। निजी बस ऑपरेटरों की इस मांग पर सरकार राहत दे सकती है। मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना का दायरा बढ़ाने का एजेंडा और कई अन्य विषय भी बैठक में जाएंगे। इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश सरकार जल शक्ति विभाग में शीघ्र ही दो हज़ार तीन सौ बाईस पद भरेगी। कैबिनेट बैठक में इस मामले को मंजूरी के लिए भी लाया जा रहा है। कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद सरकार इन पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू करेगी। साथ ही कई अन्य पदों पर भी भर्तियां हो सकती हैं। सरकारी विभागों में पड़े रिक्त पदों पर भी भर्ती की जा सकती है। इसके साथ ही निजी बस ऑपरेटरों द्वारा टैक्स माफ करने की मांगों को भी पूरा किया जा सकता है। अब देखते हैं कि कैबिनेट बैठक में सरकार इस पर क्या निर्णय लेती है। इस बैठक के बाद ही यह फैसला हो पाएगा कि प्रदेश में क्या होने वाला है और क्या बसें चलनी है या नहीं, इस पर भी मंत्रणा होगी। हमारे साथ हमेशा की तरह बने रहें और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि कैबिनेट बैठक से जुड़ी कोई भी बड़ी खबर आती है तो उसके बारे में आप जान सकें। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।